प्यार अरब लोगों को आप पाकिस्तान, अफगानिस्तान जैसी कंट्री से लागे इंदुस्तान में कहा रखेंगे? दिल्ली, बॉम्बे, भोपाल, जगा कहा है? उनको नौकरियां क्या देंगे? मुझे एक बात बताएं, आप मेंसे किस-किस के पास अच्छी नौकरियां? कोई, एक मिनिट, आप क्या एंप्लॉइमेंट देंगे, वो खाएंगे, क्या वो पहनेंगे, क्या? एक तो हमारे पास वोट करने के लिए अलग काड है, आधार काड का क्या यूज है? डिमॉनिटाइजेशन क्यों हुई? आइम सॉरी, बट अगर हम एक चाय बनाने वाले क को मिलें और मजबूत हातों में देश है हमारा इसका है. बिल्कुल भी नहीं, आपको लगता है सब? क्या आपको लगता है कि देश मजबूत हातों में? आप मुझे एक बाल बताए, आप रेपोर्टर है, पुलिस का काम क्या होता है? देश की सुरक्सा करना, लोग की सुरक सब्सक्राइट के लूट होता है, इस चाहे आपको रूटर होता है, यह सुश कहते हैं? हम पूरी पूरी राट हैं उन पौलिस को बनाते हैं, हम स्ट stand करते हैं, आपको क्या करते हैं, यह बटेस्ट कर रहे हैं, और हम इस एल आपको बिल्कुल जलत नहीं है, कोई मुझे ब अब आपने पुलिस का अभी नाम लिया कि पुलिस क्या कर रही है जैसे जेन्यों की गटना होई है कहीना कहीं पुलिस पर एक बड़ा आरोप लग रहा कि फुलिस ने ठीक से काम नहीं किया देखे मैं आपको एक बात बताती हूं मुझे पता है पुलिस वाले का काम किया है बिकर्स आई हाव बीन रेस्ट बाई पुलिस ओफिसर मैसेल्फ एक पुलिस वाले का काम नहीं है कि वो युनिवर्सिटी के अंदर एंटर करके पंद्रा दिसेंबर और पांच जानवरी की रात को और शाम में क्या हुआ है और फिर जब पांच तारी को आप युनिवर्सिटी के अंदर जाते हैं आप गुंडों को रोग नहीं सकते हो प्रॉपर्टी वांडलाइस करने से परिकर्स आपको परमिशन चाहिए थी आपको क्या लगता है जो बच्चे रात रात बढ़ भैटके पढ़ रहे हैं जो लाइफ जी रहे हैं ठीक हम लोग कॉलेज स्टूडेंट्स हैं ना हमने इतनी जिन्दगी नहीं देखी लेकिन हम बेवगूफ तो नहीं है ना आप हमारे मूँ पे आगे हमको बता रहे हो कितना और बेवगूफ बनाओगे जन्दगा लोग यह तो जान देए कि पुलिस तो सरकार करेंडर में होती है और जैसे सरकार आदेश करेगी वैसी पुलिस काम करेगा दिस इस वोल्ड वार थ्री सारी फोर्सेज एक बंदा कंट्रोल कर रहा है जुटीशरी को एक बंदा कंट्रोल कर रहा है यह वो वक्त है जब दुनिया खतम होगी जब यह देश खतम होगा अब भी अगर लोग नहीं बोलेंगे तो देश खतम होगा आप हिंदु मसल्मान को बाट रहे हो, this is the most sick thing one can do. कहीं न कहीं जो आप ये चीजे बीजेपी कर रहे हैं, दारह 370 हो, 3 तालाख हो. मैं आपको एक बात बदाती हूँ, मैंने कल राद में बाट के BJP का मैनिफेस्टो पड़ा है, BJP के मैनिफेस्टो में 13 चाप्टर है, BJP के मैनिफेस्टो में 13 चाप्टर में starting के 10 चाप्टर में development, women, safety, health issues, कहीं पर कुछ नहीं है, वो सब 13, 14 चाप्टर में आता है, उनके हमने के जिस सरकार को इलेक्ट किया है, उसके मैनिफेस्टो में बहुत क्लियरली लिखी थी ये चीज़ है, 370, NRC, CAV, सब कुछ बताया गया था, बठाम, इंदुस्तानी, मैं खुद, मैंने किसी पार्टी का मैनिफेस्टो नहीं पड़ा है, हमने ये चीज़ पड़ी हमें नही इस देश में रह रह रहा है, जिस देश में पुलिस घटना के आदे गंटे के बाद, बहुंजे, और युनिवर्सिटी में शाम के 6 बज़े ही बहुंजा, बच्चों को कब करें। जान खतम होने कोना है, क्योंकि इस वक्त सब को पता है, जो लोग बाहर निकल के बात कर रहे हैं, इस इस यूसाइड, वट वी अर टूइंग इस यूसाइड, हमें नहीं पता है, हमारी जान के, हमारी गर्दनों पर तलवार लटक रही हो, हम कब मर सकते हैं, बट इसका यह मतलब नहीं है, हम बोलना बंद कर दें। इस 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 दिफरेंस बेटूइन आस एंदें, वो लोग पड़े लिखे नहीं है, हम उनको ब्लेम भी नहीं कर सकते हैं, इस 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 इक मेंटालिटी, आप आरे से स्कूल्स बना रहे हो, आप बच्चों को भेज रहे हो, वीडियोस वाइरल हो रही है, जाओ जाके मंदर मस सिखा रहे हो, यह हिंदुस्तान का फ्यूचर है, यह जो आप देख रहे हो, सरकार तो कहने है कि हम बिजगुरू बनाएंगे, इस देश को डवलप कंट्री बनाएंगे, और आपके सरकार में को उलट है, बहुत वेलप हो रही है, डिसेमर में मेरे एक्जाम होने था, मैं स जी ने कॉंस्टिट्यूशन की कसम खाय दी, कॉंस्टिटूशन को बरबाद करने की नहीं, आप लोगों को लाने की बात कर रहे हो, रखोगे कहां, अपने लोग आपसे खुछ नहीं है, इसमें कहीं लगता है, उनकी बिचारदारह एंसी है, वो लोग तो इस चीज़ पे क पार्टी बनी कैसे कि 70 के टाइम पे जब एमर्जेंसी आई थी तब ABVP ग्रूप बनाया था अरुण जेटली सर ने जब वो डियू में LL भी कर रहे थे उन्होंने एक स्टूडेंट मुव्मेंट शुरू करा था जिसके बाद BJP गवर्मेंट इस्टाबलिश हुई वो लोग खुद इस तरीके से लाइम लाइट में आये उन्होंने इस पूरे प्रोटेस्ट के बेसिस पे अपनी पार्टी को इस्टाबलिश करें ना वन डिफरेंस जब उनकी पार्टी थी इंद्रा गांधी ने उनके ओपर ना पुलिस वाले छोड़े और मैं पुलिस वाले और उनके ओपर डंडे बरसाएगा इन फाक्ट उन्होंने जैप्रगास नरायन को उठा गे एक पूरी गवर्मेंट गिरा दी और आप हमें बता रहे हो कि आप क्या कर रहे हो हमारे पास दिमाग है हमारे पास एजुकेशन है एंड दाटे जार वेपिन वी यूजट हम हेट परेट नहीं फैलाते हैं हम पढ़ते हैं वी टीच एंड वी प्रीच दिस इस वट वी टू अपको एक बात बता हूं मैं परसू लाजपतनगर गई थी वहाँ पे 20 लोग गिन के बते हैं श्ता निए कर नवर्त वी यूजट तो ब मुझे एक बास रता हूं में ते साठ वी टिलिंग सता बस्ते हैं बीज़े के झाть माज किल शीच नंब्र में भी प्र शेंने बिटर पे नंबर निकालते हो कि कॉल करो इस तो तो डूदा मैट कितने लोग आपके समर्थन में उसमें से कितने लोग सपोर्ट में थे कितने लोग वहाँ पे सेक्स के लिए थे कितने लोग वहाँ पे नेट्फिक्स के लिए थे आप क्रोनोलोजी समझी है कि कितने लोग इसके लिए थे और कितने लोग उसके लिए थे कभी ऐसा नहीं हुआ है किसी भी कंट्री में कि कोई बिल पास हो और उसके सपोर्ट में लोग खड़े हो और जो ये लोग समर्थन कर भी रहे इनका objective क्या है क्या दिखाना चाहते हैं इनका कोई personal benefit नहीं है क्या इनको अच्छा लगा कि इनका बेटा पांच लोगों से पहले compete करता था एक सीट के लिए वहाँ पर 20 लोगों के साथ compete करेगा क्या इस शीज का support कर रहो आप अब की battle अगर illegal immigrant से है illegal immigration से है तो वो जायज है illegal immigrant को ना लड़के आप उनको नागरिकता देने पर उनका support करो अरे रखोगे उनको खुद के लोगों को नौकरी देने के लिए नहीं है आपके बास आप मुझे एक बास बताओ यहां पर हमारी हमारी एकनॉमिक हमारी एकनॉमिक हमारी एकनॉमिक की मिनिस्टर इतनी सेल्यूट टो हर वो कहती है कि मुझे टेंशन यह मैं प्याज नहीं खाती हूँ यह क्या है यह लोग निकले थे एकनॉमिक ठीक करने प्याज और मुर्गे के भाव कड़ा दिए इस देश का यूथ आप समझने लगा कि कई ना कई देश गलक खाते है अरे भाई हम समझ पह कश्मीर में हुई मुझे यह पता था कि यह देश के हर मुसलमान पर हमला है लेकिन कोई नहीं समझा क्यूंकि पता है हम लोगों के सबसे बड़ी प्रॉब्लम क्या है जब तक कोई मुसीबत हमारे घर के दर्वाजे पर आकर दस्तक नहीं देती ना हमको समझ में नहीं आता अब जब ओ गया है या तो आप दो जाओ Qui Это आपको सरकाराइस ओकिन तौू अभी कोई एडिन E9ट नहीं तो सम्हें और मेरे शाओ में मेरे में दावाजे में के बाद हमारे औरिमेंट में खड़े हो कि हम तो एक इंच भी नहीं लेगे वो लोगों की गोपे बात आ गई है लेकिन हम लोग पीछे नहीं हटेंगे इट इस वी अगेंस देपल वी एलेक्टेड अगर उनको हम कुछी दे सकते हैं तो कुछी चीन के कब किरा सकते हैं उनको खुद पता नीचले मेरा आकरी सवाल आप से है क्या इस पूरे मामले में माहौल में जो इस्ति बनी है देश की कहीं नहीं मीडिया का भी इसमें घूमिका रही हैं आप कैसे देखते हैं बहुत बढ़ी बहुत बढ़ी बहुत है लेकिन मैं उस बात नहीं जैसे 15 तारिक को जो जेन्यू में हुआ उसके बाद Z News या किसी और चैनल का ये पोल था जिसमें पोल में पूचा गया था कि हुआ रेस्पॉंसबल फॉर दे जेन्यू वाइलेंस, लेफ्टेस गून्स, कॉंग्रेस गून्स और A.B.B.P. स्टूडेंट्स ब्राकेट्स में लिखा है कि who are minorities in chain youth? मीडिया ऐसे पोल निकालेगी और उस पोल में भी वो हारी, उस पोल में भी वो हारी है, तो मीडिया ने जो भी accusations लगाएं students पे, मीडिया ने तो यहां तक यह भी दिखाया है कि भाई, लोग यहां पे खड़ो के नारे लगा रहे हैं कि पाकिस्तान, जिंदाबाद और हिंदुत्वा की कबर खुदेगी, देश के किसी भी मुसल्मान से जाके पूछ लोग किसने ऐसा बोला होगा कि हिंदुस्तान में हिंदुत्वा की कबर कुदेगी, यह दिखायने का कोई तुक ही नहीं बनता है, आप पूरी तरह बिके हुए हो, मीडिया पूरी तरह बिकी हुई है, हम आवाज भी उठाएं तो उसको चेंज करके दिखाये जाते हैं लोगो, लोग भढ़केंगे नहीं जो चीज टेरिरिजम ने इसलाम के लिए करी, वही चीज गोधी मेडिया और पीजेपी हिंदुस्म के लिए कर रही है, जैसे एक जो हिंदु संगठन है, उसके नेता का बयान आता है, कि जेनियू में जो हमला हुआ, वो हमने करवाया, क्या आपको नहीं लगता है, जैसे स बहुत पहले वही पह था, आप मुझे एक बात बताए, आप मुझे एक बात बताए, यहां पर यूपी में, कहां-कहां पर क्या कुछ नहीं होता है, मैं आपको अगर इस वक्त अभी इंसिदेंस गिनवाने पहांगी न, इट वूट टेक मी टू टेज, रेप होता है, लड बहुत पहले से वहीं पहे था, हमारा देश बरबादी की कागार पे पहुंच चुका है, दिस इस हावी स्टेटिट, कि हम बरबाद होने की कागार पे आचुके हैं, गांधिवाद, बिस्मिल की पॉलिसी, अंबेटकर की पॉलिसी जो भी थी, वो सब खतम हो रही है, और ज चाहें आप डॉनलाड ट्रम को देख लेजे, एरान पर हमला हो रहा है, कही न कहीं, ऐसी इस्तिती बनना ही है, ये पूरा देश में, पूरी दुनिया में ऐसी एक ये माहुल चला है, इसमें कहीं न कहीं, मोधी भी एक हिस्सा है, बिल्कुल है, क्यों नहीं है, जिदे के य क्या कॉंग्रेस नहीं पास करवाया था, ये बीजेपी नहीं करवाया था, बीजेपी बचना है, पूरी दुनिया को बचना चाहें देगे, यूनिटी और पीस, यूनिटी और पीस, वर्ल्ल इशूज है,